अगर आप चैनल पर नहीं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना अगर आपको वीडियो ची लगे तो वीडियो को लाइक भी कर देना तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल के डिस्प्ले के बारे में जिसमें 6.58 इंचिस के एक IPS LCD डिस्प्ले आपको देखने को मिलेगी अगर बात करें इस मोबाइल के स्क्रीन प्रोटेक्शन के तो इस मोबाइल में गुरिला ग्लास स्क्रीन प्रोटेक्शन आपको देखने को मिलेगी अगर बात करें इस मोबाइल के वेट के तो यह मोबाइल आपको 193 ग्राम का देखने को मिलेगा जो कि थोड़ा बल्की होगा ओवराल देखा जाते हैं इस मोबाइल के डिस्प्ले में आपको कोई भी शिकायत देखने को नहीं मिलेगी इस mobile में काफी अच्छी quality की display आपको देखने को मिल जाएगी अब चलते हैं इस mobile के अगले segment की तरफ जिसमें हम बात करेंगे इस mobile के operating system, chipset और GPU के बारे में इस mobile में Android 11 operating system आपको देखने को मिलेगा chipset, media tech, dimensity 7 and 8 होगा जिससे के आपको इस mobile में heating issue काफी कम देखने को मिलेगा और day-to-day performance भी आपको काफी smooth इस mobile के देखने को मिलेगी अगर बात करें इस mobile के GPU के तो इस mobile में Mali-J57, M62 GPU आपको देखने को मिल जाएगा जिससे के इस mobile में gaming graphics आपको एकदम awesome quality के देखने को मिलेगे overall देखा जाते हैं इस mobile में काफी solid platform आपको देखने को मिलेगा आप बात करते हैं इस mobile के main camera के जिसमें 64, 8 और 2 megapixel का triple camera setup आपको देखने को मिलेगा camera feature में इस mobile में HDR का feature भी होगा अगर बात करें main camera के video quality के तो आप इस mobile से 4K और 1080p में decent quality के photos और video shoot कर सकते हैं अगर बात करें selfie camera की तो इस mobile में 8 megapixel का front camera आपको देखने को मिलेगा और front camera की video quality 1080p होगी overall देखा जाते हैं इस mobile में काफी अच्छी quality का camera segment आपको देखने को मिल जाएगा अब चलते हैं इस mobile के अगले segment की तरफ जिसमें हम बात करेंगे इस mobile की memory के बारे में सबसे बात करते हैं इस mobile के card slot की तो इस mobile में microSD card slot आपको देखने को मिलेगा internal memory 2856GB होगी अगर बात करें इस mobile के RAM की तो इस mobile आपको 8GB और 12GB के variant में देखने को मिल जाएगा अगर बात करें sound quality की तो इस mobile में addition quality का आपको loudspeaker देखने को मिलेगा और 3.5mm jack का feature भी इस mobile में होगा अगर बात करें fingerprint sensor की तो इस mobile में वीवो के हर mobile के तरह fingerprint sensor आपको side mounted देखने को मिलेगा आप बात करते हैं इस mobile के battery के बारे में जिसमें 5000mh के बड़ी LAPO battery आपको देखने को मिलेगी और charging की बात करें तो इस mobile में 18W के faster charging भी होगी अगर बात करें इस mobile के कुछ common features की तो इस mobile में 2.0 type C USB port आपको देखने को मिलेगा और infrared port और NFC का feature इस mobile में नहीं होगा अब चलते हैं इस mobile के सबसे important segment के तरह जिसमें हम बात करेंगे इस mobile के color price और release date की सबसे बात करते हैं इस mobile के color की तो इस mobile आपको black और gradient color में देखने को मिलेगा इंडिया में इस mobile का price 21,690 होगा अगर बात करें इस mobile के release date की तो इस mobile 30 December को release हो जाएगा overall देखा जातो वीवो की तरफ से काफी अच्छे feature आपको इस mobile में देखने को मिल जाएंगे अगर आपका budget 22,000 के आसपास है तो आप ये mobile ले सकते हैं आप सबसे आखिर में बारी आती है इस mobile के rating की तो इस mobile के सारे feature को देखते हुए इस mobile के stone rating होगी 6.5 out of 10 अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को like share ज़रूर करना और चैनल को subscribe करके bell notification को भी on कर लेना और comment करके बताना है इस mobile के सबसे चाफिचर आपको कौन सा लगा तब तक के लिए इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में